तो स्विचर के बारे में बताते हैं। अपने पास पाँच सॉफ्टवेयर हैं, छः सॉफ्टवेयर सॉरी, ठीक है। आ, पहला है लोगोसिस मीडिया प्लेयर और उसके बाद है switcher, Logosys switcher. Logosys switcher में बेसिकली होता क्या है कि आप कैमरास मिक्स कर सकते हो या फाइल्स मिक्स कर सकते हो या सोर्स मिक्स कर सकते हो और उसको स्विच कर सकते हो। तो जैसे मैं कैमरा ऐड कैमरा क्लिक कर रहा हूँ तो मैं जितने क्लिक कर रहा हूँ राइट साइड में देखिए उतने शॉर्टकट्स क्रिएट हो रहा है, दिख रहा है, बटन्स क्रिएट हो रहा है। तो बेसिकली एक हार्डवेयर बेस्ड स्विचर जैसे होता है, ये उस तरह का एक रिप्लिकेशन है। तो आप इस स्विचर को, इस स्विचर में मल्टीपल कैमराज ले सकते हो। मेरे पास अभी डिवाइसेस कनेक्टेड नहीं है सिस्टम में, वरना मैं यहाँ पे एक कैमरा, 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 जितने चाहे उतने कैमरेज मैं ऐड कर सकता हूँ। फिलहाल कोई कैमरा नहीं है इसलिए इसको रिमूव कर देते हैं। और यहाँ पे ऐड फाइल है, तो आप इसमें जितने चाहे उतने फाइल्स ऐड कर सकते हो। आप देख सकते हो उसी तरह से यहाँ पे जितने फाइल्स आप ऐड कर रहे हो उतने बटन्स क्रिएट हो रहे हैं। इसको रिमूव कर देते हैं। उसी तरह से आप एक प्लेलिस्ट ऐड कर सकते हो। प्लेलिस्ट में बेसिकली आप एक पूरी लिस्ट बना के डाल सकते हो, फाइल्स की लिस्ट वगैरह कुछ होती है तो वो डाल सकते हैं। और आप सोर्स बना के डाल सकते हो, मतलब सोर्स मैं आपको बाद में समझाऊंगा सोर्स क्या है। आप इसमें सोर्स का इनपुट ले सकते हो। तो इसको सेव कर सकते हो और फिर इसको लोड कर सकते हो। सेव लोड करने से क्या होता है कि सेव करने से ये पूरी सेटिंग्स ऐसी सेव रह जाती है। उसके बाद जब आप वापस लोड करते हो तो वो पूरी सेटिंग्स वापस लोड हो जाती है। तो चलिए डेमो शुरू करके देखते हैं क्या है। तो स्टार्टिंग से बताता हूँ, मैं एक कैमरा इनपुट ले रहा हूँ, एक दो तीन चार फाइल इनपुट ले रहा हूँ, मैं जितने चाहे उतने ले सकता हूँ। कैमरे में मेरे पास अभी सोर्स नहीं है इसलिए मैं इसमें नो कैमरा इनपुट ले लेता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पे अगर आप कोई भी कैमरा कनेक्ट करोगे तो उसका इनपुट यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे आपको डिवाइस, आपका डिवाइस सेलेक्ट करना है, उसके बाद उसका लाइन इन और उसका फॉर्मेट सेलेक्ट करना है और इंस्टलाइज डिवाइस करना है। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे फाइल मिल रहा है, तो आप जितनी चाहो उतनी फाइलें ले सकते हैं। मैं कुछ सैंपल के लिए एक आध फाइल ले लेता हूँ। देखिए मैं हर कैमरा में हर हर इनपुट में मैं एक अलग अलग फाइल ले सकता हूँ। इस तरह से मैं जितनी चाहूँ उतनी फाइलें ले सकता हूँ। तो मेरे पास इतने सारे फाइल्स आ गए हैं। तो अब बेसिकली आपके पास पूरे इनपुट्स आ गए हैं, आपको पूरे इनपुट्स का प्रीव्यू दिख रहा है और आपको पता चल रहा है कि किसमें क्या चल रहा है। स्विचर का बेसिकली काम होता है कि इनपुट्स को स्विच करें, जो आप लाइन पे छोड़ना चाहते हो और कौन सा कैमरा, कौन सा कैमरा लाइन पे डालना, डालना चाहते हो या कौन सी फाइल लाइन पे डालना चाहते हो, वो स्विच होएगी यहाँ से। तो कैसे होएगी? तो उसके लिए आप यहाँ पे कोई भी फाइल पे या तो डबल क्लिक करिए, ये देखिए लाइन पे जा रहा है, या तो जिस जिस कैमरा को आपको भेजना है उसको आप डबल क्लिक करिए, वो वाला कैमरा देखिए यहाँ पे स्विच हो रहा है। और उसकी जगह पे मैं फाइल भी क्लिक कर सकता हूँ। तो मैं जिस फाइल पे क्लिक करूँगा, यहाँ फाइल नंबर बता रहा है, फाइल नेम के हिसाब से यहाँ पे एक नंबर बता रहा है, तो मैं जिस पे क्लिक करूँगा वो वाला कैमरा स्विच होएगा।
स्विचर में आप अगर नोट कर रहे हो तो एक फाइल एक फाइल से दूसरी फाइल पे जाने पे या एक सोर्स से दूसरे सोर्स पे चेंज होने पे यहाँ पे एक ट्रांजिशन आ रहा है। तो ये हमारी ट्रांजिशन की सेटिंग है। इस ट्रांजिशन के अंदर आप fade, blur, move, pixelate, random, wipe out सब दे सकते हैं। कुछ एक एक करके बताता हूँ मैं आपको। मैं ब्लाइंड ले रहा हूँ, देखिए इफेक्ट देखा आपने, चेंज हुआ। और स्लाइड, ये देखिए स्लाइड हुआ वीडियो। और फेड, देखिए फेड होएगा, पुराना वीडियो फेड होके दूसरा वीडियो चेंज हो रहा है, देखिए। और आ, ये उसका आ, ये मतलब पूरे इफेक्ट्स है। आप ट्रांजिशन के जो चाहो वो इफेक्ट आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपको ये यहाँ पे जो दिख रहा है ये ट्रांजिशन का टाइम है, तो आप इसको पॉइंट फाइव वन सेकेंड, ये नंबर ऑफ सेकंड्स में काउंट होता है, तो आपको जितने सेकंड का वो ट्रांजिशन चाहिए आ, वो आप यहाँ पे दे सकते हो। जितने ज़्यादा दोगे उतनी ज़्यादा देर ट्रांजिशन के लिए लेगा। अगर आपको डायरेक्टली कोई ट्रांजिशन नहीं देना है, कोई इफेक्ट नहीं देना है, तो यहाँ पे आप अगर आप जीरो डालोगे तो ये कट करेगा। Directly frame to frame change हो रहा है, देखिए कोई ट्रांजिशन नहीं है। तो इसमें बेसिकली होता क्या है कि आप कैमरेज और सोर्सेस को स्विच कर सकते हो, फाइल, कैमरा, सोर्सेस को स्विच कर सकते हो। आ, अभी कभी-कभी आपको अगर ये सेटिंग्स पूरी सेव करनी है कि आपने इतने पूरे फाइल्स लोड कर रखे हैं, कैमरे की सेटिंग्स वगैरह लोड कर रखी है और इसको कभी सेव करना हो तो आप ये सेव यूज़ करिए। सेव में आप उसका कोई भी एक नाम दे दीजिए। जैसे मैं मैं कोई भी एक स्विचर की सेटिंग का सेव करके एक एक्सएमएल फाइल बना रहा हूँ, ये सेव हो गया है और मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। बाई चांस कभी आपका ऐसा कुछ हो जाए और आपको वापस वापस वो सेटिंग लोड करनी है तो आप ये लोड वाला बटन क्लिक कर सकते हो और आप वो आपकी जो सेव सेटिंग फाइल थी वो सेटिंग फाइल क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिकली वो सब चीज़ों को लोड कर देगा। ओके, तो मिक्सर के बारे में समझते हैं। मिक्सर चालू करने के लिए इसको खोलिए। ये आपसे मिक्सर का नाम पूछेगा, तो अभी मैं मिक्सर का नाम एंकर रख रहा हूँ। ठीक है, अपना मिक्सर चालू हो गया है। और यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको add file, add live, add source, remove file दिख रहा है। तो आप ऐड फाइल क्लिक करोगे तो यहाँ से आप एक कैमरा का इनपुट ले सकते हो। फिलहाल मेरे सिस्टम पे कोई कैमरा का इनपुट नहीं है, तो आप यहाँ से एक कैमरा इनपुट ले सकते हो। इसमें वीडियो, आपको वीडियो डिवाइस सेलेक्ट करना पड़ता है, उसका लाइन इन और उसका फॉर्मेट सेलेक्ट करना पड़ता है। उसके बाद ऑडियो का ऑडियो का डिवाइस सेलेक्ट करना पड़ता है, उसका लाइन इन और ऑडियो का फॉर्मेट सेलेक्ट करना पड़ता है। ये सब होने के बाद जब आप इंस्टलाइज डिवाइस करते हो तो यहाँ पे उसका प्रीव्यू दिखता है आपको। जैसे ये प्रीव्यू दिखेगा आप इसको क्लोज कर सकते हो, वो यहाँ पे आपको लाइव में दिख जाएगा। आ, उसी तरह से आपको अगर कोई फाइल डालना हो तो ऐड फाइल क्लिक करके आप कोई भी सिस्टम से एक फाइल यहाँ पे क्लिक करोगे तो वो यहाँ पे आ जाएगी। ठीक है। ऐड सोर्स में बेसिकली दूसरे मिक्सर का इनपुट इसके अंदर लेने के लिए ऐड सोर्स को यूज़ किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास कोई कैमरा कनेक्टेड नहीं है तो मैं आपको ऐड फाइल से के थ्रू ही सभी डेमो बताऊंगा, लेकिन यही चीज़ ऐड कैमरा के ऊपर भी अप्लीकेबल है।
तो ऐड फाइल किया मैंने, तो मान लीजिए मैं स्टूडियो से कोई इनपुट लेता हूँ तो मुझे कुछ इस तरह से आता है इनपुट। इसको मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, फोरग्राउंड को सेलेक्ट कर रहा हूँ, लिंक लिंक विथ इनपुट बोल रहा हूँ। तो ये मेरे पास कैमरा आ गया, इसको मैं छोटा बड़ा कर सकता हूँ। तो देखिए मैं इसको स्क्रीन में मुझे जितना चाहिए मैंने उसको उतना कर दिया। ठीक है, तो अभी कैमरा आप देख सकते हो, स्टूडियो का कैमरा पूरा इनपुट में आ गया है और मेरी एंकर ब्लू या ग्रीन मैट पे जो भी आपके स्टूडियो में कैमरा बैकग्राउंड में मैटिंग होगी उस मैटिंग पे ये आ चुका होगा। ठीक है, अभी मुझे मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि मैं ये ब्लू कलर निकाल के यहाँ पे कुछ और फाइल डालता हूँ। उसके लिए उसके लिए उसको बोलते हैं क्रोमा की। तो क्रोमा की करने के लिए आपको राइट साइड में क्रोमा की ऑप्शन दिखता है, यहाँ पे दिख रहा है। जब आप क्रोमा की पे क्लिक करोगे और क्रोमा की प्रॉपर्टीज पे जाओगे तो एक विंडो खुल के आएगा। इस विंडो के अंदर आप यहाँ पे ऑटो डिटेक्ट कर सकते हो। ऑटो डिटेक्ट बेसिकली क्या होता है, आपके इनपुट को सेलेक्ट करके वो आपका कैमरा किस फॉर्मेट में आ रहा है उसके हिसाब से ऑटोमेटिकली और मैक्सिमम कलर जो स्क्रीन में है उस कलर को ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर लेता है। तो जैसे ही मैं ऑटो डिटेक्ट कर रहा हूँ, देखिए ये पूरा बैकग्राउंड जो था कलर चला गया है। अगर आप ऑटो डिटेक्ट पे नहीं काम करना चाहते हो तो आप R B G, H L S, Y U V ले सकते हो। आ, इसमें से किसी को भी लेने के लिए यहाँ पे वो ऑप्शन सेलेक्ट करिए। जैसे मैं आर आर जी बी ले रहा हूँ और उसके बाद उस कलर पे क्लिक करिए जो आपको रिमूव करना है। देखिए, ठीक है, और यहाँ पे जो है इसकी पावर की, ट्रांसपेरेंसी की, कलर, स्मूथनेस और ये इसकी कुछ एडवांस सेटिंग्स है। तो अगर आपको ज़रूरत पड़ेगी तो इसे लूमा, पावर, रेंज सेट कर सकते हो। आपका आपका जो एंकर है उसको स्मूथ करने के लिए काम आती है सेटिंग। ठीक है, जैसे ये सब हो जाएगा, फिलहाल मैं अभी ऑटो पे कर देता हूँ इसको। ठीक है, ऑटो हो गया। अब जैसे ये हो जाएगा मैं अप्लाई करूँगा। अब आप नोट करिए, ये जो मेरा एंकर था, जो भी मेरा एंकर थी, इसके पीछे जो ब्लू कलर था वो चला गया है। आ, मेरा ऑब्जेक्टिव था कि इस इसके बैकग्राउंड में मुझे कुछ और फाइल डालनी है, तो मैं यहाँ पे बैकग्राउंड दिख रहा है, यहाँ पे मैं बैकग्राउंड में कोई कलर डाल सकता हूँ या फिर मैं एक मीडिया फाइल डाल सकता हूँ। यहाँ पे मैं मीडिया फाइल सेलेक्ट कर रहा हूँ, ये मुझसे एक फाइल सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। तो मेरी ये बैकग्राउंड की फाइल है, जो मेरी एंकर का अभी प्रोग्राम चलने वाला है उसका ये बैकग्राउंड का फाइल है। तो मैं जैसे ये बैकग्राउंड का फाइल सेलेक्ट कर रहा हूँ, देखिए मुझे एंकर का जो ब्लू कलर था वो चला गया और मुझे ये मेरा वीडियो फाइल बैकग्राउंड में आ गया है। अभी मैं एंकर को पकड़ के स्क्रीन में कहीं पे भी आगे पीछे ऊपर नीचे सेट कर सकता हूँ। अगर मुझे कैमरा को काटना होगा, जैसे यहाँ पे ब्लैक और यहाँ पे ब्लैक आ रहा है, अगर मुझे किसी भी चीज़ को क्रॉपिंग करनी होगी तो मैं इस तरह से इसको क्रॉपिंग भी कर सकता हूँ। और ये एंकर क्रॉप हो रही है, तो स्केलिंग में आप जाके चेंज करोगे तो उस एंकर का बैकग्राउंड जो है वो भी आपके क्रॉप हो सकता है। ठीक है, तो ये मेरा कैमरा क्रोमा की हो गया, एंकर मेरी क्रोमा की के साथ आ गई है। इसको मैं स्विचर में इनपुट लूँगा और स्विचर से मैं फाइनल आउटपुट में दूंगा। एंकर अपनी रेडी हो गई है, एंकर को अपन ने सेट कर दिया, इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ। मैं मिक्सर फिर से खोलता हूँ। मिक्सर आप मल्टीपल टाइम खोल सकते हो, तो मैं मिक्सर फिर से खोल रहा हूँ और इस बार मैं मिक्सर का नाम <clears throat> guest देता हूँ।
जैसे मैंने पहले किया था उसी तरह से मैं वापस एक कोई दूसरा कैमरे का इनपुट इसमें ले लेता हूँ। फ़िलहाल मेरे पास दो नहीं है, तो मान लीजिए मैं मेरा दूसरा कैमरा है, मैंने इसको इनपुट में ले लिया, इसको छोटा बड़ा करके मुझे जैसे लगाना था ये मैंने इसको जैसे छोटा बड़ा करना था ये मैंने इसको कर दिया है। इसको मैं मिनिमाइज़ कर लेता हूँ। तो अभी मेरे पास अभी मेरे पास एक एंकर रेडी है, एक गेस्ट रेडी है। आ, इसको भी मैं चाहूँ तो अनेबल क्रोमा की करके यहाँ पे क्रोमा की की प्रॉपर्टीज जैसे मैंने अभी बताया था वैसे आप क्रोमा की की प्रॉपर्टीज़ भी सेट कर सकते हो। आ, मैं मिक्सर को फिर से खोल रहा हूँ। इस बार मैं इसका नाम दूंगा एंकर गेस्ट। तो आपको याद होगा अपन यहाँ पे अगर ऐड फाइल करते हैं तो फाइल ऐड होती है, ऐड लाइव करते हैं तो कैमरा ऐड होता है। यहाँ पे एक ऐड सोर्स का ऑप्शन होता है। तो जब आप ऐड सोर्स करते हो तो यहाँ पे क्या क्या सोर्स चालू है वो बताता है। तो अगर आपको याद होगा अपना एंकर रेडी थी जिसको अपन ने क्रोमा की किया था, ये अपन ने एंकर ले लिया, फिर ऐड सोर्स कर रहा हूँ और ये देखो आपके पास अपना गेस्ट रेडी था तो अपन ने गेस्ट को इनपुट में लिया, एंकर और गेस्ट को मैंने <coughs> यहाँ पे इनपुट में ले लिया। इसके बाद मैं एंकर को क्लिक कर रहा हूँ, फोरग्राउंड को क्लिक कर रहा हूँ, लिंक टू इनपुट कर रहा हूँ, गेस्ट को क्लिक कर रहा हूँ, फोरग्राउंड को क्लिक कर रहा हूँ, लिंक टू इनपुट कर रहा हूँ। इसके साथ मुझे अगर और एक कोई फाइल चाहिए, जैसे मुझे मान लीजिए ये वाली फाइल चाहिए, तो मैंने इस फाइल डाली, इसको क्लिक किया, इसको क्लिक किया, लिंक टू इनपुट किया। तो अभी मेरे पास बेसिकली हुआ क्या है, तीनों मेरे इनपुट में लिंक हुआ है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मुझे मैं लेआउट सेट करूँगा। जैसे मुझे एंकर इधर चाहिए और ये अपना आपको याद होगा ये अपने गेस्ट का कैमरा है, तो ये मैंने गेस्ट का कैमरा को थोड़ा सेट कर दिया और ये मेरा एक एडिशनल फाइल है, तो मैं मान लीजिए तीसरा कैमरा है। तो इस तरह से आप मल्टीपल पी I Ps बना सकते हो। मैं मिक्सर को और एक बार खोल के अगर मैं चाहूँ तो इसको मिक्सर को और एक बार खोल सकता हूँ और इसको और कुछ नाम दे सकता हूँ। जैसे मैं अभी थ्री कैमरा थ्री कैमरा नाम दे दिया, जो भी मैं नाम दूंगा वो सिर्फ स्विचर के लिए है। और ऐड सोर्स क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे सोर्सेज बताएगा। आपको याद होगा एंकर अपन ने बनाया था, गेस्ट बनाया था, एंकर और गेस्ट बनाया था और अभी अपन ने थ्री कैमरा बनाया है। तो मैं एंकर और गेस्ट को इनपुट में ले रहा हूँ इधर, और ये देखिए मेरा एंकर और गेस्ट पूरा इनपुट में आ गया। आपको याद है ये लेआउट अपन ने अलग अलग में बनाया था। तो इस तरह से आप अनलिमिटेड पी I Ps बना सकते हो, अनलिमिटेड पी I P अपने सिस्टम पे सेट कर सकते हो। जैसे मैंने इसको यहाँ सेट किया और अभी देखना इसके अंदर मैं और दो फाइल डालूंगा। जैसे मैं ये वाली ले लेता हूँ और ये वाली ले लेता हूँ, इसको मैं लिंक करूँगा, इसको क्लिक करूँगा, लिंक टू इनपुट करूँगा, इसको किया, इसको किया, लिंक टू इनपुट किया, देखिए दोनों फाइल आ गई। अब मैं इसको थोड़ा सा छोटा मोटा कर लेता हूँ और मैं स्क्रीन पे सेट कर देता हूँ।
ये देखिए मेरा स्क्रीन पे सेट हो गया। इसको भी मैं थोड़ा सा छोटा मोटा कर लूँगा और इसको मैंने सेट कर दिया। तो इस तरह से मैं मल्टीपल कैमरा सेट कर सकता हूँ। इसके बाद होगा क्या कि मुझे ये ब्रॉडकास्ट करना है। तो अभी फ़िलहाल मेरा एंकर रेडी है, मेरी आ, मेरी एंकर रेडी है विद क्रोमा की, मेरा गेस्ट रेडी है विद क्रोमा की, और ये मेरे लेआउट्स हैं जो मैंने बनाए थे, तीन कैमरा दो कैमरा, आपको याद होगा। इसको मुझे ब्रॉडकास्ट करना है। तो ब्रॉडकास्ट करने के लिए मैं क्या करूँगा, आपको याद है पहले सेक्शन में अपन ने मिक्सर के बारे में बात की थी, तो सॉरी स्विचर के बारे में बात की थी। तो मैं स्विचर खोल रहा हूँ, आपको याद होगा ये वाला स्विचर। स्विचर के अंदर यहाँ पे ऐड सोर्स होता है। तो मैं जब मैं ऐड सोर्स करता हूँ तो मान लीजिए मैं अभी चार या पाँच ऐड सोर्स कर रहा हूँ और इसके अंदर मैं गेस्ट का इनपुट ले सकता हूँ, इसके अंदर मैं एंकर का इनपुट ले सकता हूँ, इसमें मैं एंकर और गेस्ट का इनपुट ले सकता हूँ, इसमें मैंने थ्री कैमरा जो जो मैंने लेआउट बनाए थे मैंने उसका इनपुट ले लिया और मुझे जो भी लाइन पे देना होगा मैं उस पर डबल क्लिक करूँगा, वो वाला लाइन पे जाएगा। ये देखिए मेरी एंकर जा रही है, ये देखिए मेरा तीन कैमरा का जो सेटअप था वो जा रहा है, ये देखिए मेरा जो चार कैमरा या पाँच कैमरा का जो भी सेटअप किया था मैं जा रहा है। तो इस तरह से उस सोर्सेस को यहाँ पे आप इनपुट लेके यहाँ से आप स्विचिंग कर सकते हो कि कौन सा सोर्स जाना है। ऑडियो भी इसी के हिसाब से जो आपके कैमरा मिक्सिंग हुई है उसी के हिसाब से ऑडियो भी मिक्सिंग हो रही है। ऑडियो मिक्सिंग के लिए हर मिक्सर के अंदर, यहाँ पे मिक्सर के अंदर हर एलिमेंट का ऑडियो की प्रॉपर्टी होती है, तो आप यहाँ से ऑडियो उसकी कम या ज़्यादा कर सकते हो। जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया, अभी जैसे मुझे ये नहीं चाहिए तो मैं इसको निकाल दूंगा तो वो चला जाएगा, टिक लगाऊंगा तो वो आ जाएगा। और इसकी अगर ऑडियो कम ज़्यादा करनी हो तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। ठीक है, तो अपन ने इसको स्विचिंग तो देख लिया कि स्विचिंग कैसे करना है, क्रोमा की कैसे करना है, क्रोमा की के बाद कैमरास को स्विचिंग कैसे करना है। अभी होगा क्या, ये जो शो चल रहा है मेरा, जो एंकर और गेस्ट का जो मैंने शो बनाया था, जैसे एंकर लोगों से गाना पूछ रही है और मैं यहाँ पे एक फ़ाइल लेके जो भी व्यूअर्स गाना पूछ रहा है, आ, तो मैं यहाँ पे वो फाइल को लोड कर सकता हूँ। जैसे एंकर पूछ रही है गाना कौन सा देखना पसंद करोगे, और मैंने यहाँ पे गाना दाना लोड किया, स्विच किया, देखो स्विच हो गया। उसके बाद जैसे ही गाना खत्म हुआ मैंने वापस रिवर्स एंकर पे आ गया, एंकर आ गई मेरी, और एंकर फिर लोगों से गाना पूछ रही है और उसके बाद मैं गाना सेलेक्ट कर रहा हूँ, स्विच कर रहा हूँ, स्विच हो गया। ये तो प्ले my song का कॉन्सेप्ट हो गया। अगर मान लीजिए आपका कोई डिस्कशन शो चल रहा है तो आप इसमें डिस्कशन में मान लीजिए गेस्ट बात कर रहा है या एंकर बात कर रही है या और एंकर गेस्ट दोनों बात कर रहे हैं, तो इस तरह से आप पी I P inputs में उनको लेके बता सकते हो। जैसे एंकर बात कर रही है या गेस्ट बात कर रहा है, कोई डिस्कशन या टॉक शो चल रहा है और उसके इनपुट्स आप इधर लेके स्विचिंग कर सकते हो। स्विचिंग तक तो ठीक है, लेकिन अभी होगा क्या कि आपका जो शो चल रहा है, जैसे आप मान लीजिए कोई टॉक शो चला रहे हो और आपको इसका रिपीट टेलीकास्ट करना है, तो रिपीट टेलीकास्ट करने के लिए क्या होगा, आपको इसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, अगर आपको ये रिपीट करना है तो आपको इसकी एक रिकॉर्डिंग की फाइल चाहिए। तो रिकॉर्डिंग के लिए क्या करोगे, इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ। मैंने आपको स्विचर समझाया, मैंने आपको मिक्सर समझाया, यहाँ पे एक ऑप्शन है रिकॉर्डर। जब आप रिकॉर्डर खोलोगे तो ये आपसे एक सोर्स पूछेगा, किस सोर्स को रिकॉर्ड करना है। आपको याद है गेस्ट अपना एक सोर्स था, एंकर अपना एक सोर्स था, आ, ये जो भी ये जो भी दिखा रहा है यहाँ पे ये पूरे अपने सोर्स है। तो अपना ऑब्जेक्टिव है जो स्विचर से आउटपुट आ रहा है उसको रिकॉर्ड करना है। तो मैं स्विचर वाले आउटपुट को रिकॉर्ड पे ले रहा हूँ। तो देखिए स्विचर का इनपुट यहाँ पे दिखा रहा है, जो भी मेरे यहाँ स्विचर से आ रहा है, जो भी मैं यहाँ स्विचर से दे रहा हूँ, ये यहाँ पे इनपुट में दिखा रहा है। और उसके बाद यहाँ पे मेरे पास ऑप्शंस हैं, किस फॉर्मेट में मैं रिकॉर्ड करना चाह रहा हूँ। मैं एम पी फोर बनाना चाह रहा हूँ या मैं ए वी आई बनाना चाह रहा हूँ या मैं एम के वी बनाना चाह रहा हूँ। जो भी फॉर्मेट मैं सेलेक्ट करूँगा वो वाला मैं यहाँ से बना सकता हूँ। तो मैं अभी फ़िलहाल एम पी फोर सेलेक्ट कर लेता हूँ डेमो पर्पज़ के लिए। एम पी फोर, ये रहा, एम पी फोर ले लिया। उसके बाद यहाँ पे मुझे वीडियो कोडेक पूछ रहा है। तो वीडियो कोडेक के अंदर जो भी आपके सिस्टम में कोडेक्स इंस्टॉल होंगे वो पूरे यहाँ पे बताएगा, ठीक है। तो इस इस आ, काम के लिए मैं इंटेल क्विक सिंक ले लेता हूँ। ये इंटेल का quick sync H two six four codec है। आ, और ये जो राइट साइड में ये बिट रेट है कि कितनी क्वालिटी पे आपको करना है। ये पाँच एम बी पर सेकेंड पे एनकोडिंग करेगा। तो यहाँ पे आप सेटिंग बढ़ा सकते हो, यहाँ पे आप इसको दस कर सकते हो, एक कर सकते हो। जितना आप बढ़ाओगे उतनी क्वालिटी आपकी रिकॉर्डिंग की बढ़ जाएगी, उतनी फाइल की साइज भी बढ़ेगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका ऑडियो कोडेक है। तो ऑडियो आपको कौन सा चाहिए, एम पी थ्री चाहिए, ए सी थ्री चाहिए। तो आपने ऑडियो कोडेक और वीडियो कोडेक सेलेक्ट कर लिया, audio format sorry video format select कर लिया, उसके बाद वीडियो कोडेक और ऑडियो कोडेक सेलेक्ट कर लिया। तो अभी अपना इनपुट चल रहा है। यहाँ पे स्टार्ट कैप्चरिंग है। जब आप स्टार्ट कैप्चरिंग क्लिक करोगे तो ये आपसे कहाँ रिकॉर्डिंग करना है पूछ रहा है। तो मैं यहाँ पे एक रिकॉर्डिंग नाम दे देता हूँ फाइल का, जैसे टेस्ट टेस्ट रिकॉर्डिंग। ये मेरी, ये देखिए मेरा जो प्रोग्राम है रिकॉर्डिंग चालू हो गया है। अब मैं इसको मिनिमाइज कर दूंगा। अब मैं वही करता रहूँगा जो मैं नॉर्मली स्विचर में करता हूँ। मैं कैमरा स्विच करूँ, देखिए मैं कैमरा स्विच कर रहा हूँ, मेरा शो चल रहा है और मैं नॉर्मली जैसे मैं नॉर्मल शो कर रहा हूँ वैसे मेरा नॉर्मल शो चालू है। आ, मैं एंकर को सेलेक्ट कर लिया, गेस्ट को सेलेक्ट कर लिया, मेरा टॉक शो जो भी चल रहा है चल रहा है। मेरे को यहाँ पे ट्रांजिशन अगर चेंज करनी हो तो मैं ट्रांजिशन चेंज कर रहा हूँ। ये देखिए अगर मुझे ट्रांजिशन नहीं चाहिए तो मैं यहाँ पे कट लगा सकता हूँ, यहाँ पे ज़ीरो लगाऊंगा तो ट्रांजिशन नहीं रहेगा। देखिए मेरे कैमरास चेंज हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे मेरे को फाइल डालनी थी, मैंने फाइल चेंज किया। तो इस तरह से मेरा शो पूरा चल रहा है। जब ये मेरा शो ख़त्म हो जाएगा तो मैं क्या करूँगा, आपको याद है अपन ने रिकॉर्डिंग पे लगा रखा था, तो रिकॉर्डिंग को मैं स्टॉप कर दूंगा। तो जैसे ही मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप करूँगा, ये देखिए मैंने इसको डेस्कटॉप पे दिया था, मैं मेरे विंडोज़ मीडिया प्लेयर में इसको खोल के बता देता हूँ। ये जो ये जो चल रहा है ये जो चल रहा है ये जो चल रहा है ये अपना रिकॉर्डेड शो है। और क्वालिटी देखिए कितनी बढ़िया है, आप रिपीटेडली आराम से इसको टेलीकास्ट कर सकते हो। ये याद है अपन स्विचिंग कर रहे थे, तो जो अपन स्विचिंग कर रहे थे वो देखिए यहाँ पे स्विचिंग हो रही थी। उसके बाद अपन ने इसको ट्रांजिशन को चेंज कर दिया था, कट लगा दिया था, देखना अभी कट होएगा ये। देखिए अपन ने इसके बाद स्विचिंग की थी और कट लगा दिया था, ये इफेक्ट दिया था, उसके बाद कट लगाया था। तो जो भी आप स्विचर से कर रहे थे वो एक्चुअली फाइनली आपका रिकॉर्डिंग हो गया है। तो ये रिकॉर्डेड फाइल जो है आप बाद में रिपीट टेलीकास्ट के लिए यूज़ कर सकते हो। इसको आप ऑफलाइन टीवी शो बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो बेसिकली होगा क्या कि आप जो स्विचर का आउटपुट है वो रिकॉर्डर में लोगे और रिकॉर्डर से आप एक ऑफलाइन टीवी शो बना सकते हो। मतलब मान लीजिए आपका कोई प्रोग्राम बनाना है तो आपने एंकर को खड़ा कर दिया और आपका जो भी गेस्ट था वो बोल रहा है और इसकी जो ये जो आउटपुट है इसको आपने रिकॉर्डर में डाल दिया तो आपका एक ऑफलाइन शो विद इन पाँच से दस मिनट, जितने मिनट का शो होगा उतना उतने मिनट में आपका प्रोग्राम पूरा रेडी हो जाएगा। उसके बाद अगर कुछ माइनर एडिटिंग होगी तो आप आ, आ, अपनी रिकॉर्डेड फाइल को यूज़ करके उसकी एडिटिंग कर लोगे। कई लोग इसको ऑफलाइन प्रोडक्शन में भी यूज़ करते हैं तो आप उसको वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। Thank you.